नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel JS topic study में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको सरलीकरण के कुछ सवालों को सॉल्व करवाने वाला हूं। ये जो सवाल हैं आपके बहुत ही काम आने वाले हैं जब आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करेंगे या फिर अभी भी जो आप कैलकुलेशन करते हैं उसमें भी आपको बहुत ज्यादा बूस्ट मिल जाएगा अगर आप इन सवालों को समझ लेते हैं। ठीक है, तो यहां पर देखिए एक सवाल है आपके सामने। ये जो सवाल है एक बहुत लंबा सवाल है और इस टाइप के सवालों में स्टूडेंट हंड्रेड परसेंट गलती कर देते हैं, उनको समझ नहीं आता है कि इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो चलिए आज की इस वीडियो में बहुत सिंपल तरीके से समझेंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इस वीडियो को एंड तक पूरा जरूर से देखिएगा तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए मैंने यहां पर इस, इस तरह के मैंने चार सवाल लिए हुए हैं। इन चारों ही सवालों को आपको डिटेल्स में और ध्यानपूर्वक समझना जरूरी है, तभी आपको ये समझ में आ पाएंगे। ठीक है, ऊपर के जो तीन सवाल हैं इनमें आपको इसका जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो पूरा समझ में आ जाएगा। ठीक है, और जो चौथा सवाल है ना भाई साहब, इसको जरूर से आप समझ लेना, क्योंकि ये जो है ये थंबनेल में आपको दिख रहा था ना, ये सबसे खतरनाक सवाल है, इसमें आप गलती हंड्रेड परसेंट कर दोगे। ठीक है, तो चलिए कुल मिलाकर सभी सवालों को आपको समझना है। ठीक है, तो चलिए हमारा जो पहला सवाल है इसको मैं यहां पर लिख लेता हूं और इसको अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो ये हमारा सवाल आ गया है उठकर यहां पर। ठीक है, चलिए अब हम इसको सॉल्व करेंगे, लेकिन सॉल्व करने से पहले आपको यहां पर कुछ रूल्स पता होना चाहिए। अब रूल्स क्या हैं वो भी अब हम यहां पर समझ लेंगे। ठीक है, तो रूल्स ये हैं कि यहां पर देखिए, सबसे पहले आप देखिए यहां पर माइनस है, यहां पर गुणा है, यहां पर गुणा है, यहां पर भाग है, यहां पर प्लस है। अब आपको ये नहीं पता कि भैया पहले हम प्लस कर लें कि गुणा कर लें कि भाग कर लें, क्या कर लें। ठीक है, तो उसके लिए आपको क्या होना चाहिए पता, उसके लिए आपको पता होना चाहिए बोर्ड मास रूल। ठीक है, बोर्ड मास रूल ये क्या होता है, ये रूल हमें बताता है कि भाई पहले हमें गुणा करना है कि जोड़ करना है कि घटाना करना है। ठीक है, तो बोर्डमास रूल में हम ज़्यादा डिटेल्स में नहीं समझेंगे, मैं डायरेक्ट आपको बता देता हूं बोर्डमास रूल का जो निचोड़ है वो मैं आपको बता देता हूं। ठीक है, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अगर आपको इस तरह का सवाल दिखे तो सबसे पहले नंबर पर आप भाग करेंगे, दूसरे नंबर पर आप क्या करेंगे, गुणा करेंगे, तीसरे नंबर पर आप क्या करेंगे, तीसरे नंबर पर आप जोड़ करेंगे और चौथे नंबर पर आप क्या करेंगे, घटाव करेंगे। ठीक है, तो इस सीरीज में आपको सॉल्व करना है। ठीक, चलिए अब इसको हम हल कर लेंगे। तो देखिए सबसे पहले क्या करना है, भाग करना है। अब भाग देखिए इन दोनों के बीच में है। ठीक है, भाग इन दोनों के बीच में है, तो हमको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, भाग करना पड़ेगा। तो साठ में पांच का भाग लगाइए तो ये हो जाएगा हमारा साठ बटे पांच। ठीक है, पांच से भाग लगाइए तो कितनी बार जाएगा, बारह पंजे साठ यानी बारह बार। ठीक है, मतलब इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास में क्या आ गया है, यहां पर आ गया है हमारे पास बारह। ठीक है, चलिए ये हमारा काम खत्म हो गया और ये हमारा क्या हो गया, बारह। ठीक, अब इसके बाद में बोल रहा है कि भाई अब इसके बाद में आप क्या कर सकते हो, गुणा कर सकते हो। तो गुणा देखिए यहां पर, ये तो हल हो गया। अब गुणा देखिए यहां पर क्या है, सात गुणा बारह, इन दोनों के बीच में है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर, और यहां पर क्या है, चार भी है, तो ये माइनस चार इनके बीच में गुणा है। ठीक है, तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, इन तीनों को एक साथ हल करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सात चौके कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, ठीक है। तो ये हो गया अट्ठाईस और ये माइनस का है तो ये हो गया माइनस अट्ठाईस। यहाँ पर क्या है, गुणा है, तो ये हो गया गुणा और ये बारह, ठीक है। चलिए अब हम क्या करेंगे, इसको गुणा कर लेते हैं, ठीक है। चलिए गुणा करेंगे, देखिए यहाँ पर आठ दूनी सोलह की छः हासिल एक, और यहाँ पर दो दूनी चार और एक पाँच, ठीक है, ये हो गया छप्पन। इसके बाद में यहाँ पर अट्ठाईस से कम कितना हो जाएगा, अट्ठाईस, ठीक। चलिए जोड़ लीजिए, ये हो गया छः, आठ पाँच तेरह की तीन हासिल आ जाएगा एक, दो और एक तीन, ठीक है। तो कितना आ गया तीन सौ छत्तीस, लेकिन काय का आएगा माइनस का, ठीक है। तो मतलब इतने सवाल को सोल्व करने के बाद में कितना आया है, तीन सौ छत्तीस आया, ठीक है। तो हम डायरेक्टली यहाँ पर क्या लिख देंगे, तीन सौ छत्तीस लिख देंगे, ठीक है। मतलब यहां से लेकर यहां तक हमारा कितना आ गया है, माइनस का तीन सौ छत्तीस आ गया है। क्लियर है यहां तक। चलिए अब देखिए, अब इसके बाद में हमसे बोल रहा है कि भाई आपने भाग कर लिया, गुणा कर लिया, अब इसके बाद में आप क्या करोगे, जोड़ करोगे, ठीक है। तो जोड़ देखिए यहां पर है, मतलब यहां पर आ जाएगा प्लस का तेरह, ठीक है। और इस तरफ यहां पर क्या है, ये यहां पर क्या है, तैंतीस है, ठीक है। चलिए अब हमें ये जो सवाल है हमारा इस फॉर्मेट में आ चुका है, ठीक है। अब क्या करेंगे, तो देखिए ये जो है ये प्लस का है और ये भी प्लस का है, ठीक है। तो प्लस प्लस वालों को जोड़ लेते हैं, तीन और एक कितना हो जाएगा, सॉरी तीन और तीन कितना हो जाएगा छः, और तीन और एक हो जाएगा हमारा चार, ठीक है। और यहाँ पर ये क्या है, माइनस का तीन सौ छत्तीस है। अब छियालीस को तीन सौ छत्तीस में से घटा दीजिए, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखिए माइनस का तीन सौ छत्तीस और ये हो जाएगा हमारा छियालीस। घटाइए, छः में से छः जाएगा जीरो बचेगा, तीन में से चार तो जाएंगे नहीं तो एक उधार लेंगे, ये हो जाएगा तेरह, तेरह में से चार जाएंगे तो क्या बचेगा, आ, हमारा बचेगा नौ बचेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा नौ और यहाँ पर बचा हमारा दो, तो दो सौ नब्बे हमारा बचा है, वो भी का आएगा माइनस का, ठीक है। तो माइनस का दो सौ नब्बे जो है वो हमारा पहले वाले सवाल का आंसर आ चुका है। इस प्रकार से आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपको क्या ध्यान रखना है, सबसे पहले भाग करेंगे, फिर गुणा करेंगे, फिर जोड़ करेंगे, फिर घटाव करेंगे, इसी फॉर्मेट में आपको सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए अब हमारा जो दूसरा सवाल है अब हम उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है, ध्यानपूर्वक देखिएगा, ठीक है। चलिए तो इस सवाल को जहां से उठाया था वहीं पर रख देते हैं और वापस हमारा अब जो दूसरा सवाल है अब हम उसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इसको उठा लेते हैं यहाँ पर, ठीक। चलिए अब आ गया है हमारा दूसरा सवाल हमारे सामने। अब यहाँ पर भी देखिए वही कंडीशन है, मतलब हमें पहले भाग करना है, फिर जोड़ कर, फिर गुणा करना है, फिर जोड़, फिर घटा, इसी सीरीज में करेंगे, ठीक है। लेकिन इससे पहले हमें यहाँ पर कोष्टक दिया गया है, ठीक है। तो सबसे पहले यही रूल कोष्टक के अंदर अप्लाई होगा, फिर कोष्टक के बाहर, ठीक है। देखिए समझिए कैसे होगा, अभी आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलिए तो देखिए यहां पर मैं लिख देता हूं, ये क्या है साठ, इसके बाद में भाग, ये हो गया हमारा पांच और गुणा, ठीक है। अब हमें सबसे पहले इसके अंदर की संख्याओं को सॉल्व कर लेना है और उसको यहां पर हम लिख देंगे, और बाहर जो संख्याएं हैं वो सेम वैसी की वैसी ही रहेंगी, ठीक है। इसको सॉल्व करना है तो इसको कर लेते हैं सोलह, ठीक है। क्या क्या दिया गया है देखिए, सबसे पहले है सोलह माइनस आठ और यहाँ पर है भाग दो, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, भाग होता है। तो भाग देखिए आठ बटे दो करेंगे, यानी आठ भाग दो करेंगे तो क्या आएगा देखिए दो एकम दो, दो चौके आठ, मतलब इसको सॉल्व करने के बाद में कितना आ गया, चार आ गया है। तो ये हो गया सोलह माइनस चार, सोलह में से चार घटाएंगे तो कितना बचेगा, बारह बचेगा, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के बाद में क्या आ गया है, ये आ गया है हमारा बारह, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर देखिए ये हो गया हमारा साठ, ठीक, ये हो गया हमारा भाग पाँच, ये हो गया हमारा गुणा और ये हो गया हमारा बारह, फिर हो गया यहाँ पर क्या है, भाग है और ये तीन है, ठीक है। अब देखिए फिर से हमें सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, भाग करना पड़ेगा, मतलब कि भाग इसके बीच में है और इसके बीच में है, ठीक है। तो बारह में तीन से भाग लगाइए, कितनी बार जाके देखिए बारह बटे तीन यानी तीन चौके बारह, इसको सॉल्व करने के बाद कितना आया है, चार आया है। और यहाँ पर देखिए पाँच से साठ में भाग लगाइए तो बारह पंजे साठ यानी यहाँ पर कितना आ जाएगा बारह, और बीच में क्या है, गुणा है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर हमारा क्या आ गया है, बारह गुणा चार, तो यहाँ पर बारह और चार गुणा करिए, चार दूनी हो जाएगा आठ और चार एकम चार, तो कितना हो गया अड़तालीस। तो इस सवाल का आंसर क्या आ गया है, अड़तालीस आ गया है, ठीक है। तो ये कितना सिंपल है देखिए, इतने ही सिंपल तरीके से सभी सवालों को हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो चलिए अगले सवाल को अब हम सॉल्व करते हैं, इस सवाल को मिटा देते हैं और अगले सवाल को हम यहाँ पर ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से साफ कर देते हैं, इसका आंसर आ गया है अड़तालीस, ठीक। चलिए इसको जहाँ से उठाया था वहीं पर रख देते हैं, भाई तू अपनी जगह पर जाओ। चलिए अगले सवाल को यहाँ से उठाते हैं, तीसरे सवाल को। ये है हमारा तीसरा सवाल। अब हम इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो ये देखिए ये बहुत आसान है, इसको तो आप भी घर पे भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता देता हूं क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनको नहीं आएगा, ठीक है। तो ये हो गया देखिए हमारा 96, ठीक है। यहाँ पर है भाग और यहाँ पर है चार का स्क्वायर, फिर मल्टीप्लाई, फिर दो है, फिर प्लस का दो है, ठीक है। तो यहाँ पर भी सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, भाग करना पड़ेगा। तो भाग देखिए कहाँ पर है, इन दोनों के बीच में है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या होगा, भाग होगा। तो यहाँ पर देखिए ये हो गया नाइन, ये हो गया सिक्स, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर मतलब होता है चार गुणा चार आपको करना है, चार चौके कितना हो जाएगा सोलह, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा आ जाएगा देखिए छियानवे भाग सोलह, इसके बाद में यहाँ पर है गुणा दो प्लस दो, ठीक है। चलिए अब जैसे ही आप 16 से छियानवे में भाग लगाएंगे तो कितनी बार जाएगा, छह बार जाएगा। सोलह छिंग कितना होता है छियानवे। तो यहाँ पर हमारा इसको सॉल्व करने के बाद में कितना आ जाएगा, इसको सॉल्व करने के बाद में हमारा आ जाएगा यहाँ पर छः, ठीक है। ये हो गया गुणा, और यहाँ पर क्या है दो प्लस दो, ठीक है। अब देखिए हमारा यहाँ पर भाग भी हो चुका, अब क्या करेंगे, अब हम गुणा करेंगे। तो गुणा इन दोनों के बीच में है, तो छह दूनी कितना हो जाएगा बारह हो गया, और यहाँ पर प्लस का दो है तो ये दो हो गया, ठीक है। तो बारह और दो कितना हो जाएगा चौदह, तो इसका आंसर आ गया है हमारा चौदह, ठीक है। तो इसको इस तरह से सॉल्व करना है, ठीक है। तो आपको समझ में आ ही गया होगा कि इस प्रकार से जो सरलीकरण के सवाल होते हैं उनको सॉल्व किया जाता है, ठीक है।
चलिए अब देखिए, अब हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है जो मैंने आपको शुरुआत में ही बोला था, अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा ये कैसे सॉल्व होगा, ठीक है। ये जो सवाल है बड़ा खतरनाक है और ये आपको परेशान भी कर सकता है, ठीक है। तो देखिए सबसे खतरनाक सवाल को मैंने आपके सामने लिख दिया है। अब इसमें भी देखिए यहाँ पर भाग है, यहाँ पर का है, यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर भाग है, सॉरी गुणा है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करना है देखिएगा। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले हमें करना पड़ेगा इन दोनों को हल। यहाँ पर जो का लिखा हुआ है सबसे पहले इसको हल करेंगे, फिर भाग को, फिर गुणा को और फिर जोड़ को, ठीक है। इस फॉर्मेट में हमें इसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो कैसे होगा देखिए, सबसे पहले हमें इसको हल करना है। तो ये क्या है, छत्तीस का छत्तीस का एक बटा तीन, इसको सॉल्व करना है। तो का का मतलब है गुणा, ठीक है। तो ये हो जाएगा छत्तीस गुणा एक बटा तीन, तीन से काटिए तो यहाँ पर देखिए तीन एकम तीन, तीन एकम तीन, तीन दूनी छह, तो यहाँ पर कितना आ गया बारह, बारह एकम कितना हो जाएगा बारह, तो ये हो गया बारह, ठीक है। तो इसको सॉल्व करने के बाद में हमारा कितना आ गया है, बारह आ गया है। और यहाँ पर कितना है देखिए, ये क्या है एक सौ आठ, तो ये हो गया एक सौ आठ। फिर इसके बाद में यहाँ पर हमें कितना दिया गया है, ये तो सॉल्व हो गया, ये हो गया प्लस का दो बटा पाँच, ठीक है। ये कितना हो गया दो बटे पाँच हो गया, ठीक। चलिए अब इसके बाद में देखिए यहां पर है गुणा तीन सही तीन बटा पांच है, ठीक है। इसको और साफ कर देते हैं। अब देखिए अब इसके बाद में हमें सबसे पहले क्या करना होगा, भाग। तो भाग इन दोनों के बीच में है, तो चलिए इसको कर लेते हैं। मतलब एक सौ आठ भाग बारह, दो से काट दीजिए तो यहाँ पर देखिए दो छिंग बारह, यहाँ पर आ जाएगा दो पंजे दस और दो चौके आठ, ठीक है। फिर दो से काटेंगे तो दो तिया छः, यहाँ पर देखिए दो दूनी चार, दो सत्ते चौदह, फिर यहाँ पर तीन एकम तीन और तीन नाम के सत्ताईस, नौ बार में ये चला गया, ठीक है। तो इन दोनों को हल करने के बाद में कितना आया है, नौ आया है, ठीक है। चलिए इसको मैं साफ कर देता हूँ, ठीक। तो यहाँ पर इन दोनों को हल करने के बाद में नौ आ गया, ये हो गया हमारा प्लस। अब देखिए यहाँ पर क्या है, दो बटा पाँच गुणा तीन सही तीन बटा पाँच, क्लियर। अब देखिए अब हमें सबसे पहले क्या करना होगा, गुणा करना होगा। तो गुणा इन दोनों के बीच में है तो गुणा करेंगे। तो देखिए ये हो जाएगा हमारा दो बटे पाँच गुणा, ये जो मिश्रित भिन्न है इसको हम क्या कर लेते हैं, सरल कर लेते हैं। पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह और तीन कितने हो जाएंगे अट्ठारह, हाँ अट्ठारह, और अट्ठारह बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए कोई संख्या कट रही होगी तो उसको काट देंगे, नहीं कटेगी तो नहीं काटेंगे, ठीक है। तो कोई संख्या नहीं कट रही है तो अठारह दूनी ऊपर कितना हो जाएगा छत्तीस, ठीक है, और पाँच पंजे कितना हो जाएगा पच्चीस, ठीक। तो छत्तीस बटे पच्चीस ये हमारा आ गया है इन दोनों का सॉल्यूशन, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर लिख देंगे भाई छत्तीस बटा पच्चीस, तो ये हो गया हमारा नौ प्लस छत्तीस बटा पच्चीस, ये हो गया कि यहाँ पर हमें क्या करना है, इसको इसको भी सरल करना है, ठीक है। तो सरल करने का तरीका क्या है, जैसे हम मिश्रित भिन्न को सरल करते हैं सेम वैसा ही इसको करेंगे। इसका गुणा करिए यहाँ पर, तो इसका गुणा यहाँ पर करेंगे कितना हो जाएगा, देखिए पाँच नाम पैंतालीस की हो जाएगी पाँच, हासिल आ जाएगा चार, और नौ दूनी अठारह, अठारह और चार कितने हो जाएंगे बाईस, तो ये हो गया हमारा बाईस, क्लियर। चलिए अब यहाँ पर क्या करना है, इस वाली संख्या को जोड़ना होता है, तो ये हो जाएगा प्लस का छत्तीस और बटे में क्या आ जाएगा, बटे में हमारा पच्चीस ही रहेगा, ठीक है। तो अब इसको हम जोड़ लेते हैं, तो देखिए छः और पाँच ग्यारह की एक हासिल आ जाएगी एक, ठीक है, तीन और एक चार और दो हो जाएंगे छः, ठीक है, और यहाँ पर दो का दो ही रहेगा। दो सौ इकसठ बट्टे पच्चीस जो है ये हमारा राइट आंसर आ जाएगा इस वाले सवाल का, ठीक है। तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया है, लेकिन ये वीडियो जो है बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल है, तो इसको आप ध्यानपूर्वक समझिएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।